तीर आधे क्लें बदेखेंगे लोड खोई अंशीस तो ऊनीसिसुट को मदखी मताइजोपए लोड खोई अनालीसिसिति जेखें अश्तो करता ह्या добр8 और्यक्ट उत्तिकons इस्चेम की सब्सक्राइज करता है अंडर यह नॉर्मल स्टेट हो सकता है नॉर्मल आपका इस्टेटी स्टेट हो सकता है या इस्टेटी कंडिशन हो सकता है तो लोट फ्लो इनलीसिस होता है लोट फ्लो इनलीसिस आपका सिंपली होता है एनलाइज करता है कोई डिटर्माइन करता है करेंट का वोल्टे कुछ थे हो गया आपका एक्टीबावर हो गया यह श्राथ इसस पावर यह सारा चीज हमको पता छल तरहा है और लो फो जो इस्टेडी होता है वो क्यों काईर तै वो में अधिक बेश्ट ओपरेशन एंड गल्ल इक ग्जिस्टिंग शिश्टम हो हमारा की जो ऑपरेशन system हो जो control control of the existing system हो वो वेल हो उसका प्लान future expansion उसका लंबे time तक हो load growth उसका अच्छे level पर हो यह हमारा जो study क्या करता है जासे कुछ अगर new load add करना है तो उसका जानकारी दे सकता है अगर हमको कुछ new generator उसमें station add करना तो कहीं ने कहीं हमारे लिए help करता है और इसका जो प्तायर information इसका mainly क्या होता है कि जो system के losses और उसको जो क्या करें system के stability को यह चेक करें यह important point है कि system के stability को वो चेक करें वो उसका important point है कि वो system के करता है और जो सिटम के स्टिव्यल्टी थे यहां घामारे डिटर्माइन करता है कया जाएक्टिव फे यह क्योंट यह थे फूर्ट पॉइंट पर हो इसको को चुक इसको करता है रिटर्माइन मतलब उसका जो ऑपरेशन उसका बेस्ट हो और कंट्रोल जो सिस्टम हम लग जो हमारा लोड ग्रोथ हो वह अच्छे लिवल पर हो इस टाइब के जो स्टेडी है हमारा क्या करते हैं इफेक्ट जो न्यू लोड करते हैं इसको पढ़ते हैं इसलिए कि हम उसमें माली यह कभी- जो रोसे कम हूँ और इस्ट इंपयल्टी हमेसा प्रोवाइड करता है तब डिक चैसे के था तक इस टृदि नेट्वर का नहींम एक छकफ बिलता है- सुद्री इस टिटकर सॉलुशन के यह सुद्ट है और यह कहा दिता है हमारा इंफ़शन आप जैसा कि आप जानते हैं वोल्टेज इस पावर एक्टि पावर एक्टि पावर दिल्टा और यह करता है ऑप है कि एक जिस्टिन इस तरह नहीं रहे इसलब में बताता है ने सिटी में और उसके बदेखते हैं बस क्लासिफिकेशन इसके बस classification क्या होते हैं लोडबस जो हमारा पहला हमारा लोडबस ये क्या होते हैं जिस में हमारा दियाक्टिव पावर हमारा हमना स्पेसिफाइड होते हैं और voltage कि विई किया होता है अग एंदी हरा उसमें बोलेंगे पी इसमें क्या होता है अगर सिंचोंस मर्में को जाता है लोडूंग कंडिशन कि कि इस्junvy क्यों सब्सक्राइब करूट Давай उसके लोड़इंग ट्रिषन पह ilresser जब हैंपां यह सब्सक्राइब मॉल्टेज को हमारा इस कंदिशन था हैkich TRS क्षब हाई हमारा यह गता है लोडो का complete complete हो जाकता है तो पावर कहारा से रहते ह। हो इंतर कनेट्वरक के लिए यह फोका तैनल में इसा करने की लिए अदर कोoa rates सब्सक्राइब करने के लिए इंगेज करते हैं इस पर्पर्च के लिए उसे हम बोलते हैं इसे हम जिसमें हमारा रोड एंगल और वोल्टेज हमारा जिसमें इस्पेसिफाइड होता है तो यह था हमारा आज का बस हमारा वोल्टेज वाला और लोड फ्लो एनालिस अब करैंगे अब आपने को जो study होता है वो हमारा किसलिए होता है कि operational उसका बेश्ट हो उसका control existing system अच्छा हो और future plan के लिए लोड़ अच्छा हो इस टाइट के study हमें क्या करते है new load new generation कुछ या new line new inter connection करने के लिए help करते हैं और जो हमारा इसका prior जो होता है वो system के stability को maintain करने के लिए और जो minimize losses losses को minimize करने के लिए अब इसका necessity क्या है नहीं हमने देखा था कि power system के study state solution मिल गया और यह current को जो से current state को और analyze कर सा है उसके effective plan future में क्या होगा फिर हमने रहा था बस classification की load bus load bus क्या था हमरा कुछ नहीं था ट्राइमिनल आफ ट्राइमर में में मारा active power reactive power क्या थे specified है और वैसे हमने generator bus या PV बस देखा था पीवी बस में में रहा क्या था जिसमें हमारा जनेटर के terminal हमारा पी और वी हमारा क्या था इसके बाद दिख्वाइड होता है हमारा synchronous इसका नेटवर को लाइब करने के लिए उसको लॉस्लेस करने के लिए लॉसे इंगेश्ट कर देते हैं जिसका नहीं में स्लैक बस और स्लैक बस हमारा क्या होता है जिसमें वोल्टीज और लोड एंगल हमारा इस्पेसिफाइड होता है थैंक्यू जाहें